वर्ल्ड कप क्वालिफायर 2023 वेस्ट इंडीज और जिम्बाबे ने जीत के साथ सुरुवात की टूनामेंट के पहले दिन लगे तीन सतक दो बार विस्ब कप जितने वाली वेस्ट इंडीज के लिए चार खिलारियों ने अर्थ सतक लगाया वहीं जिम्बाबी के लिए सीन विलियम और क्रेक इर्वन ने सतकिये पारी खेली वहीं अमेरिका के गजानन सिंग ने विस्ट सेंचूरी लगाया विस्ब कप क्वालिफायर में वेस्ट इंडीज और जिम्बाबे ने रवीबार 18 जून को करमसर USA और नेपाल के खिलाप जीत हासिल की ग्रूप A में मिली इस जीत के साथ ही दोनों टीमे ने दो अंक प्राप्त कर लिये हैं विस्ब कप जितने वाली वेस्ट इंडीज के लिए चार खिलाडियों ने अर्ध सतक लगाया वहीं जिम्बाबे के लिए सीन विलियम्स और क्रेक इर्विन ने सतक ये पारी खेली वहीं अमेरिका के गजानन सिंग ने भी सांधार सेंचूरी लगाया पहले मैच की बात करे तो जिम्बाबे के कपतान क्रेक इर्विन ने टोज जितका गेंजबाजी का फैसला किया नेपाल ने 50 ओवर में 8 विकेट पर 290 रन का बड़ा स्कोर बनाया उसके कुशल भूरतल ने 99 रनों की पाड़ी खेली विकेट की पर आसिफ सेख ने 66, कुशल मल्ला ने 41 और कपतान रोहित पैडल ने 31 रन बनाया जिम्बाबे के लिए रिचार्ड एनर गरवा ने सबसे ज़्यादा चार विकेट लिये इर्विन और विलियमसन का सतक 291 रन का लक्ष का पिछा करने उतरी जिम्बाबे सांदार बल्ले बाजी की उसने 44.1 एक कवर में 2 विकेट पर 291 रन बन समावाद 102 रन बनाये वह बंडे में जिम्बाबे के लिए सबसे तेज सतक लगाने वाले बल्ले बाज बने तीम के लिए वसले मदेवरे ने 32 और जय लड गंपी ने 25 रन बनाये वेस्ट इंडिज के बल्ले बाजों ने दिखाया अदम दूसरे मुकाबले की बात करे तो अ 93 रन बनाये जोसन चाल्स ने सबसे ज्यादा 66 रन की पाड़ी खेली जेसन होल्डर ने 56 रोस्टर चेज ने 55 और कप्तान साई होप ने 54 रन बनाये निकुलस पुरन ने 43 रन की सांदार पाड़ी खेली अमेरिका के लिए कायल फिलिप और सोरबत्री वालकर ने 33 विकेट लि गया दो 68 रन का लक्ष का पिछा करने उत्री अमेरिका की टीम ने लडाई तो अच्छी की लेकिन वह मैच को जीत नहीं सकी अमेरिका के लिए गजानन सिंग ने 101 रन के नावाद पाड़ी खेली उन्होंने दूसरे छोड़ पकिसी का साथ नहीं मिला एक जहांगीर ने 49 और सौरब ने नावाद 34 रन बनाया वेस्ट इंडिज के लिए कायल मेर्स और अलजारी जोसप ने दोदो विकेट लिए जेसन होल्डर और उस टन चेज को एक एक सफलताए मिली